नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Fluconazole 200 mg tablet के बारे में, यानी कि फ्लूकोप 200 टैबलेट के बारे में। इस टैबलेट के फ़ायदे, नुकसान, इस्तेमाल करने का तरीका और कितने दिनों तक इसको इस्तेमाल करना चाहिए, इन सभी बातों को इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन उससे पहले दवाइयों की जानकारी पाने के लिए Apna Doctor Raj को कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच करना ना भूलेगा। दोस्तों फ्लूकोप 200 टैबलेट आती है एल्डर कंपनी की और एंटेक्स इसकी डिवीज़न होती है और इस इसमें एक ही टैबलेट होती है डब्बी में और ये 200 mg है फ्लूकोनाजोल और इसका एमआरपी है बीस रुपये, एक गोली का बीस रुपये। लेकिन ये एक जेनरिक दवाई है तो आपको थोड़ा कम प्राइस में भी मिल सकती है। तो इसको मैं थोड़ा खोल के दिखा देता हूँ आपको किस प्रकार की होती है। इस प्रकार की एक एक टैबलेट होती है इसके अंदर। और चलिए अब बात कर लेते हैं इसके यूजेस की, किस काम में इस्तेमाल की जाती है। दोस्तों इसका उपयोग फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए किया जाता है, जैसे कि दाद, खाज, खुजली, रिंग वॉर्म और जांघों के बीच की दाद, खाज, खुजली, गोल खुजलीदार लाल चकत्ते, एक्जिमा, चर्म रोग, डर्माटाइटिस की प्रॉब्लम, गुप्त अंगों में इन्फेक्शन हो जाना और यानी कि हर प्रकार की ये फंगल इन्फेक्शन को ठीक करती है, फफूंदी संक्रमण को ठीक करती है। और इसका उपयोग नाखूनों में फंगल इन्फेक्शन हो जाती है उसको भी ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। और जब नाखूनों में फंगल इन्फेक्शन हो जाता है तो नाखूनों को नाखूनों का कलर भी चेंज हो जाता है और वो टेढ़े मेढ़े भी होने लगते हैं और उन उनके अंदर खुजली भी होने लगती है। तो अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम हो रही है कोई भी नाखूनों में तो आप समझ जाइए कि फंगल इन्फेक्शन हो गया है अंदर और आपको इस टैबलेट की ज़रूरत है, तो उसके लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही साथ अंदरूनी कोई फंगल इन्फेक्शन हो गया है, ईस्ट इन्फेक्शन है और महिलाओं के गुप्तांगों में कोई फंगल इन्फेक्शन हो गया है तो उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो हर प्रकार के फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। और इसके साथ में अकेली ये टैबलेट नहीं इस्तेमाल की जाती है, साथ में एंटी एलर्जिक टैबलेट जैसे कि लीवोसेट्रिजिन, सेट्राजाइन टैबलेट, इसका भी इस्तेमाल किया जाता है और लगातार इसका टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। जितने दिन आपको डॉक्टर बताए उतने दिन इस्तेमाल करना चाहिए। फिर भी इसकी मैं डोज़ बता देता हूँ आपको कि नॉर्मल कैसे दी जाती है। हफ्ते में एक टैबलेट इसको बताया जाता है, जैसे कि अगर आपने संडे को खाया तो अगले संडे को फिर से खानी पड़ेगी, एतवार को खाई है तो एतवार को ही अगले खानी पड़ेगी एक टैबलेट। लगातार कम से कम इसका तीन चार महीने तक इलाज चलता है और तीन चार महीने तक इसको खाना पड़ता है लगातार, ठीक है। और अगर बीच में कोई प्रॉब्लम होती है इसको लेने से तो अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाना। और इसकी डोज़ जो लगातार मैंने बताई है तीन महीने तक ज़रूर ली जाती है। और अगर पुराना फंगल इन्फेक्शन है तो ठीक है, अगर हो सकता है एक आधी टैबलेट में ही सही हो जाता है, लेकिन आपने इस्तेमाल करना है अपने डॉक्टर को दिखा के। हो सकता है किसी की कम हो, किसी की ज़्यादा हो, किसी को कम डोज़ की ज़रूरत हो, किसी को एक दो गोली में ही ठीक होने की ज़रूरत हो, तो वो डॉक्टर को ही बताएंगे आपको चेक करके, ठीक है।
तो इसके जो साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं दोस्तों, इसको लेने से क्या होता है, कई बार कि चक्कर आते हैं, उल्टी, मतली, घबराहट, सिर दर्द, थकावट, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो अगर आपको इनमें से कोई भी प्रॉब्लम लगती है इसको लेने से तो आप, आप इसे बंद कर सकते हैं और अपने डॉक्टर को, को ज़रूर मिल सकते हैं। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।